2024 में आलू बिकेगा आटा के भाव। नमस्कार किसान भाइयों, राम राम, जय जवान, जय किसान। किसान भाइयों, आलू के भाव में भारी तेज़ी। जी हाँ मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आलू के भाव में इतनी तेज़ी आ चुकी है कि हमारे किसान भाई बहुत खुश हैं। पहले नाराज़ थे कि दो रुपये रुपये किलो आलू नहीं बिक रहा था, सड़कों पे उतर के आलू को फेंक रहे थे और सरकार भी उनका कहना सुनना कुछ नहीं मानती थी, कोई मुआवजा नहीं मिलता था। लेकिन मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, भगवान की मर्ज़ी के आगे कुछ नहीं चलता। तो भगवान ने इस साल 2024 में आलू के भाव में बम्पर तेज़ी ला दिया है और जो जो हमारे किसान भाई, व्यापारी भाई इस साल आलू का स्टॉक किए हुए हैं, गोदामे में आलू रखे हुए हैं तो उनको काफ़ी इसको बेचने में काफ़ी मुनाफा और काफ़ी मुआवजा मिलेगा। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, काफ़ी फ़ायदा इस साल आलू में होने वाला है। आलू का भाव जो है पिछले साल से इस साल दुगने भाव में आलू बिकने वाला है। तो मेरे दोस्तों बता दूँ, आलू जो है, आलू की जो वैरायटी है इस साल काफ़ी अच्छी हुई है। आलू का पैदावार भी अच्छा हुआ है, लेकिन आलू का जो भाव है पूरे भारत में बना हुआ है। महँगा होने का कारण क्या है? आलू बाहर भी जा रहा है, श्रीलंका, मलेशिया, दुबई, बहुत से ऐसे विदेशी राज्य हैं जो इंडिया के आलू का ज़्यादा महत्व रखते हैं और एक्सपोर्ट मंगवा रहे हैं, इंडिया से एक्सपोर्ट हो रहा है। आलू की खपत बढ़ती चली जा रही है और लाल आलू की क्या बात, लाल आलू तो अपने आप में एक छाप छोड़ दिया है। श्रीलंका लाल आलू का दीवाना हो चुका है, लाल आलू ही ज़्यादा मांग रहा है, क्योंकि लाल आलू खाने में इतना बढ़िया स्वादिष्ट होता है कि लाल आलू एक दिन ऐसा समय आएगा कि आपको पूरे भारत में लाल आलू ही देखने को मिलेगा, क्योंकि लाल आलू की मांग दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जा रही है। और मेरे प्यारे प्यारे दोस्त बता दूँ 2024 में आलू का भाव बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा रहेगा और हमारे प्यारे प्यारे किसान भाइयों को इसका लाभ मिलेगा। तो 2025 में क्या होगा ये भी भगवान की मर्ज़ी है। मंदी लाना, तेज़ी लाना ऊपर वाले की मर्ज़ी है, हमारे और आपके बस में नहीं है तेज़ी मंदी लाना। जब वो चाहेगा तभी तेज़ी आएगा, जब वो चाहेगा तभी मंदी आएगा। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, ये हर साल नहीं होता है, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल के बीच में एक बार महँगाई आती है, चाहे आलू का हो, चाहे प्याज का हो, चाहे टमाटर का हो, हर फसल का एक बार मौका मिलता है। तो परमात्मा हर फसल का एक बार मौका आपको ज़रूर देता है। तो आप किसान हैं, अगर लगे रहेंगे, लगे रहेंगे, लगे रहेंगे, लगे रहेंगे, खेती करते रहेंगे, करते रहेंगे, तो एक दिन ऐसा आएगा, एक साल ऐसा आएगा कि आपके फसल की अच्छी कीमत और अच्छी मूल्य आपको मिलेगा। तो 2024 में जो लगे रहे, जो आलू का व्यापार करते रहे, जो आलू की खेती करते रहे और निराश नहीं हुए, रूठे नहीं और अपना काम करते गए, करते घाटा मुनाफा लेते गए। अगर इस साल 2024 में जिस, जिसके किसान भाई के पास आलू की काफ़ी बहुत टन के हिसाब से माल हुआ है तो उनको काफ़ी पैसा इस साल आलू बेचकर मिलेगा। कई हमारे किसान भाई हैं जो घबराहट में जब खुदाई हो रहा था तो घबराहट में वो सोचे कि आलू कहीं फिर सस्ता ना हो जाए, उन्होंने खेतों से ही अपना आलू बेच दिया और जो व्यापारी थे, व्यापारियों ने उनको बताया कि आलू मंदा हो जाएगा, तेज़ नहीं होगा तो उनके कहने पे उन्होंने अपना फ़सल आलू का सस्ते में बेच दिया और अब उनके पास आलू नहीं है। अब वही बात सोच रहे हैं कि आलू हम नहीं बेचे होते तो शायद हमारा भी आलू महँगा बिकता। तो मैं बता दूँ किसान भाइयों समय समय पे आप ले, लाभ लेते रहें समय समय पे आप आलू को बेचते रहें। एकदम से अपने फ़सल को एकदम से झटके में अपने माल को एकदम से ना बेच दें ताकि कल आपको पछताना पड़े। मेरे कहने का मतलब यह है, अगर आपके पास दस किला है तो एक एक किला करके बेचें, एक एक किला करके आप व्यापारी को दें ताकि समय समय पे आपको लाभ मिलता रहे समय समय पे आपको मुनाफा मिलता रहे। नहीं तो क्या करेगा, जो पैसा लोग लगा के पैसा कमा जाते हैं, आप तीन चार महीने फ़सल को आप उगाते हो, खोदते हो, खुदाई करते हो, रखते हो और कितनी सारी मेहनत, कितनी दवाइयाँ, कितने खाद वगैरह लगता है, तब जाके आपको फ़सल मिलता है। तो दो तीन महीने के अंदर भी जाके आपको वो नहीं मिल पाता, जो एक झटके में पैसा लगा के पैसा बना लेते हैं। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, कहने का मतलब ये है, आप समय समय पे लाभ लेते रहें समय समय पे आप अपने आलू का व्यापार करते रहें। अगर इस तरह व्यापार करेंगे समय समय पे तो आपको अच्छा मुनाफा अच्छा आमदन मिलेगा और आलू का भाव इस साल 2024 में आटा के भाव बिकेगा, यानी 40 से 50 रुपये किलो आपको आलू इस साल खाना पड़ेगा। और ये तय है, आलू चालीस रुपये लेकर पचास रुपये आलू बिकेगा, क्योंकि तीस रुपये लेकर पच्चीस रुपये आलू अभी से बिकना शुरू हो गया, जो कि अभी हरी सब्ज़ियाँ आ रही हैं, आलू उसमें पड़ता नहीं है। इस फिर भी आलू के भाव में बम्पर तेज़ी आ चुकी है।